नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अमित Nakshatra Masters से, और आज हम एक संवेदनशील विषय पर बात करेंगे। हम समझने का प्रयास करेंगे जीवन रेखा के बारे में हस्तरेखा विज्ञान के माध्यम से। प्रायतः ऐसा माना जाता है, जनमानस में ऐसी धारणा है कि जीवन रेखा अगर छोटी है तो जीवन भी छोटा होगा और जीवन रेखा लंबी है तो जीवन भी लंबा होगा, जो कि प्रायतः बिल्कुल भी सही नहीं है। ना तो छोटी जीवन रेखा ये बताती है कि जल्दी मृत्यु होगी और ना लंबी जीवन रेखा ये बताती है कि जीवन काफ़ी लंबा बड़ा होगा। ऐसा बिल्कुल भी ठीक नहीं है दोस्तों। दोस्तों, जीवन रेखा को शास्त्रों मत और सामुद्रिक शास्त्रों के हिसाब से मित्र रेखा, कुल रेखा, गोत्र रेखा और रोहिणी रेखा के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, जीवन रेखा हमारी vitality, physical strength, stamina, रोगों से लड़ने की क्षमता, हमारी इम्यूनिटी को बताती है दोस्तों, और जीवन के प्रति, जीवन के प्रति हमारे दृष्टिकोण को बताती है। छोटी जीवन रेखा से ये पता लगता है कि उस रेखा के बाद हमारी जीवन की जो इच्छा है और जीवन का जो उद्देश्य है वो डिमिनिश्ड हो जाता है, वो धूमिल हो जाता है। दोस्तों, मैं आपको पिक्चर के माध्यम से समझाने का प्रयास करूंगा कि जीवन रेखा क्या है और कैसे काम करती है। दोस्तों, ये जुपिटर का क्षेत्र है, ये मंगल का क्षेत्र है और इन दोनों क्षेत्रों के बीच से जो रेखा आपको दिखाई दे रही है यह जीवन रेखा है। जीवन रेखा के माध्यम से हम अपनी शारीरिक स्ट्रेंथ को जान सकते हैं, रोगों से लड़ने की क्षमता, ताकत और इन सब चीज़ों को समझ सकते हैं। प्रायतः जीवन रेखा का छोटा होना जीवन के छोटा होने से जोड़ा जाता है, जो सत्य नहीं है, क्योंकि जीवन रेखा छोटी है तो इसका मतलब यह है कि उस टाइम के बाद में हमारी जीने के प्रति जो दृष्टिकोण है वह बदल गया है। अगर जीवन रेखा जहाँ पर ख़त्म हो रही है वहीं पर हृदय रेखा, मस्तिष्क रेखा और अन्य पर्वतों पर कुछ अप्रिय चिन्ह आ जाएं तो वह एक रेड फ्लैग है, चिन्ह है जो एक खतरे की तरफ इशारा कर रहा है। तो आप अपने आप से देखने का प्रयास न करें कि अगर जीवन रेखा छोटी है तो ऐसा होगा और बड़ी है तो ऐसा होगा, जो कि सत्य नहीं है। आइए एक और उदाहरण से समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो पाएंगे कि जीवन रेखा आप देखेंगे यहाँ से यहाँ तक ही दिखाई दे रही है, इसके बाद जीवन रेखा नहीं है। तो इससे यह पता लगता है कि इम्यूनिटी वीक है, ज़्यादा फिजिकल स्ट्रेंथ करने की ताकत नहीं है और ज़्यादा ताकत लगाएंगे तो परेशान रहेंगे, बीमार हो जाएंगे। और एक लेवल के बाद अपने आप को रोकना चाहिए और एक उम्र के बाद हमें ज़्यादा फिजिकल एक्सर्शन से बचना चाहिए दोस्तों। ये हमें जीवन रेखा से पता लगता है। अगर जीवन रेखा के आखिर में कुछ अप्रिय साइन जैसे कि क्रॉस, बार, स्टार, डॉट, कोई मोल हो तो वह एक खतरे की घंटी है। लेकिन साथ में हमें यह देखना पड़ेगा कि मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा पर भी कोई अप्रिय चिन्ह तो नहीं है। सेम उम्र में अगर वह चिन्ह आ रहे हैं तो यह इस बात का सूचक है कि कोई खतरा आगे मंडरा रहा है दोस्तों। तो दोस्तों डरने की आवश्यकता नहीं होती है कि फिजिकल स्ट्रेंथ कम है या फिर कुछ दिक्कतें आ रही हैं आपको, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जीवन रेखा छोटी है तो जीवन भी छोटा होगा। ऐसी बात कतई भी दिमाग में ना लाएं। वेस्टर्न जो palmistry है और इंडियन जो palmistry है इसमें यही डिफरेंस है, क्योंकि वेस्टर्न palmistry life line को एज ए इमोशनल और फिजिकल जो हमारी रिसेप्टेंस है और हमें जो करना चाहिए उसको बताती है, और इंडियन palmistry प्रिडिक्शन देती है जीवन के बारे में, आयु के बारे में और बीमारियों के बारे में दोस्तों। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये बात समझ में आई होगी जीवन रेखा के बारे में। मैं अगले वीडियो में आपको जीवन रेखा के बारे में बताने का प्रयास करूँगा, कितने प्रकार की जीवन रेखा होती है और वह जीवन रेखा क्या इंगित करती है, क्या बताती है हमारे जीवन के बारे में। दूसरा, जीवन रेखा के बारे में भी बताऊंगा कि वह कितनी मोटी है तो उसका क्या मतलब है, फैली हुई है तो क्या मतलब है, अगर सीढ़ी नुमा है तो क्या मतलब है, पतली है तो उसका क्या मतलब है। तो दोस्तों अगले वीडियो तक के लिए नमस्कार दोस्तों।